Hello to all my dear students, my name is Sumit Rana. बच्चों, आप सभी का हमारे sumit rana bsc classes में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोग यहाँ पर काफ़ी दिनों से प्रतीक्षा कर रहे हैं कि सर नेक्स्ट वीडियो नहीं लेकर के आ रहे हैं, तो बच्चा मैं आपको बता दूं कि बड़ा स्ट्रगल करना होता है, बड़ा टाइम लगता है किसी एक वीडियो को परफेक्टली परफॉर्म करके आपके सामने पेश करने में। फिर वो भी तब जब आपकी ऑफलाइन क्लासेस और ऑनलाइन क्लासेस दोनों पैरेलल फॉर्म में चल रही हो तब, ठीक है। खैर ये बात की बात है, लेकिन जो मैंने वादा किया था वो तो मैं निभा ही रहा हूँ। आपको रेगुलर क्लास मिल रहा है, लेकिन एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट से या B S C first year second year third year से नहीं, बल्कि किसी भी ईयर का आपको मिल सकता है। अभी हाल ही में हमने eleven and twelfth, nine tenth का भी बैच लॉन्च कर दिया है हमारे दूसरे एकेडमिक चैनल पे, ठीक है, sumit rana एकेडमिक क्लासेस वाले चैनल पे। तो जो आपके भाई बहन, आपके दोस्त मित्र, जो भी आपके पढ़ने वाले हो, तो उनको आप जाकर के रिकमेंड कीजिए, क्योंकि वहाँ पर भी क्लासेस आपकी आने वाली हैं बहुत ज़्यादा मात्रा में। आज मैंने एक इंट्रोडक्टिव वीडियोस अपलोड करी है, तो आप लोग जरूर देखिए उसको, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, बस यही आपसे कहना चाहेंगे। तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो B S C third year zoology first paper का वेक्टर एंड पेस्ट से रिलेटेड है, जिसमें हम लोग लेक्चर टेन लेकर के आए हैं। अभी तक लेक्चर नाइन के अंतर्गत हम लोगों ने काफ़ी काफ़ी वेक्टर एंड पेस्ट के बारे में पढ़ लिया है, ठीक है। आज का जो हमारा पेस्ट है वो एक्चुअल में है पेस्ट ऑफ शुगर केन, ठीक है, pests of sugarcane, that means sugarcane leaf hopper की हम बात करेंगे। ये एक ऐसा पेस्ट होता है, एक ऐसा इंसेक्ट होता है जो कि शुगर केन की जो है ना क्रॉप को इन्फेक्ट करता है या उसको डिस्ट्रॉय करता है या उसको नष्ट करता है, राइट। तो <clears throat> इस पेस्ट ऑफ शुगर केन में जो sugarcane leafhopper है, इसका हम लोग क्लासिफिकेशन देखेंगे, डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे, मॉर्फोलॉजी देखेंगे, लाइफ साइकिल देखेंगे, डैमेज देखेंगे इसका, और डैमेज जो प्रिवेंशन हो रहा है वो किस तरीके से हम करेंगे, उसका कंट्रोल कैसे करेंगे, उसके बारे में समझना है। तो सभी लोग सबसे पहले हेडिंग डालिए pest of sugarcane. Actual में है क्या पेस्ट ऑफ शुगर केन? तो देखिए लिखा हुआ है वो इंसेक्ट, मैंने हर एक वीडियो में ये बताया हुआ कि वो सभी इंसेक्ट जो क्रॉप प्लांट को, हमारी फसली पौधों को, ठीक है, जो हम लोग कल्टीवेटेड प्लांट स्पीसीज को ग्रो कराते हैं एक फील्ड में, एक एरिया में, उनको, या स्टोर्ड फूड ग्रेन्स को, यानी कि जो हमारे पास में स्टोर्ड फूड मटेरियल है अपने हिसाब से कि भाई हम अपने एक महीने के बजट लेकर के चलते हैं या एक महीने का राशन लेकर के चलते हैं, उस तरीके का बहुत बड़े बड़े जो गोदाम है वहाँ पर जो स्टोर्ड फूड मटेरियल है उनको, ठीक है, हानि पहुंचाते हैं या हार्म्स पहुंचाते हैं, उन्हें नॉर्मली पेस्ट कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? पेस्ट कहते हैं। और ये बड़े डेंजरस होते हैं बाय गॉड इकोनॉमिकली लेवल पर हम लोगों के लिए, ठीक है। बात देखिए यहाँ पर लिखी हुई है सेकेंड पॉइंट।
सेकंड पॉइंट देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि शुगर केन एक प्रकार की कैश क्रॉप होती है, यानी कि जो शुगर केन होता है ये हमारी कैश क्रॉप होती है, that means पैसा इससे आता है, ठीक है। आपने देखा होगा कि गन्नों का खेती किया जाता है बहुत ज़्यादा ज़्यादा बीघाओं में, ठीक है, और एक बीघा कम से कम बहुत अच्छा खासा पैसा दे करके जाती है, तो एक ट्राली, दो ट्राली, तीन ट्राली ऐसे लेकर के जाते हैं, ट्रकों से लेकर के जाते हैं मील में, और इससे हमें वहाँ पर मील वाले क्या करते हैं, बना करके चीनी देते हैं, शुगर देते हैं, ठीक है। तो शुगर केन से स्पेशली आपको पता है कि चीनी ही बनेगी, तो इसका एक वैल्यू है, इसका एक पर्टिकुलर लेवल पर बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकली अगर हम देखें बहुत इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो शुगर केन एक प्रकार की कैश क्रॉप होती है जो इंडिया और ट्रॉपिकल कंट्रीज में ग्रो की जाती है, यानी ऐसी कंट्रीज जहां पर ट्रॉपिकल रीजन्स या ट्रॉपिकल एरियाज हैं वहां पर या इंडिया के रीजन में आपको देखने को मिलेगा स्पेशली, ठीक है। शुगर केन नेक्स्ट पॉइंट लिखा हुआ है, शुगर केन क्रॉप को हानि पहुंचाने वाले insect pest sugar cane producing, ठीक है, शुगर केन क्रॉप को हानि पहुंचाने वाले insect pest sugar cane producing area में पाए जाते हैं तथा यह पेस्ट शुगर केन की क्रॉप को अत्यधिक रूप से हानि पहुंचाते हैं, ठीक है। ये जितने भी आपके पेस्ट होते हैं, ये शुगर केन की जितनी भी स्पीसीज हैं, एक्चुअल में शुगर केन की जितनी भी स्पीसीज हैं उन सभी स्पीसीज को बहुत ही ज्यादा मात्रा में हार्म पहुंचाते हैं। देखिए लिखा हुआ है शुगर केन को हानि पहुंचाने वाले इंसेक्ट पेस्ट फॉलोइंग टाइप से होते हैं, जिनमें से कुछ मुख्य रूप से यहां पर पाए जा रहे हैं इंडिया के अंदर। जैसे में पहला है आपका pyrilla perpusilla, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है? Pyrilla perpusilla. ये जो pyrilla perpusilla है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिज्म, सॉरी ये काफी इंपॉर्टेंट पेस्ट है, ठीक है। कौन? Pyrilla perpusilla, जिसको हम लोग sugarcane leafhopper कहते हैं। Leaf hopper that means leaf borer या लीफ को ये काटने वाला या डैमेज करने वाला, सुखाने वाला, ये कौन है? पेस्ट है। दूसरा आपका यहां पर देखिए लिखा हुआ है काइलो इन्फस कैटलस, ठीक है, काइलो इन्फस कैटलस, ये शुगर केन शूट बोरर होता है, यानी कि गन्ने की जो स्टेम होती है, गन्ने का जो शूट होता है उसको ये भेदता है, उसको ये बोरर, बोरर कहने मतलब उसमें छेद करता है, यानी कि गन्ने की इस, अब आप समझिए गन्ने के स्टेम को जब ये बोर कर देगा, उसको बोरर कर देगा, उसको नष्ट कर देगा, तो फिर शुगर केन हमारा बेकार हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इसका भी हमारे इंडिया में बहुत ज़्यादा जो है ना हार्म पहुंचाना, हार्म पहुंचाने वाला पेस्ट है। तीसरा है ट्राइपोराइजा, ट्राइपोराइजा निवेला, ट्राइपोराइजा निवेला, इसे हम लोग शुगर केन टॉप बोरर कहते हैं। That mean sugar cane जो होता है उसकी टॉप यानी अपेक्स को ये क्या करता है, नष्ट कर देता है, ठीक है। फोर्थ है यहाँ पर एल्यूरो, एल्यूरोलोबस, एल्यूरोलोबस बैरोडोनिस या बैरोडोंसिस, एल्यूरोलोबस बैरोडोंसिस, इसे हम लोग शुगर केन व्हाइट फ्लाई के नाम से जानते हैं। ये व्हाइट कलर का होता है, ठीक है, इंसेक्ट पेस्ट, और ये भी क्या करता है, शुगर केन के, अ, जो है ना स्टेम को नष्ट कर देता है। एंड फिफ्थ आपका यहाँ पर एक और है, इंपॉर्टेंट है, जिसको हम लोग बोलते हैं बिशेटिया या बिसेतिया, बिसेतिया स्टेनी, अ, स्टेनिलस, बिशेतिया स्टेनिलस, इसको हम लोग गर्ड्स, अ, इसको हम लोग गुरदासपुर बोरर कहते हैं। गुरदासपुर जो हमारा एक रीजन है, क्षेत्र है, वहां पर जो, अ, क्रॉप उगाई जाती है शुगर केन की, तो उसमें जो, अ, शुगर केन का, अ, क्रॉप है उसके स्टेम को ये क्या करता है, बोरर कर देता है, उसके स्टेम को नष्ट कर देता है। कौन सा? अ, बिसेटिया स्टेनुलस, ठीक है। तो ये तो बात हो गई हमारे कि कुछ इंपॉर्टेंट पेस्ट हैं जो फॉलोइंग टाइप से आपको देखने को मिले यहाँ पर। अगर ये कुछ, अ, इस तरीके से पेस्ट आ भी जाते हैं कि शुगर केन की, अ, अ, स्पीसीज को या शुगर केन को नष्ट करने वाले किन्हीं चार या पांच पेस्ट या इंसेक्ट पेस्ट के बारे में लिखिए, ठीक है, उनका जूलॉजिकल नेम बताइए, तो आप इसको याद करके आराम से दो नंबर का क्वेश्चन कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट आपका जो हेडिंग यहाँ पर पड़ेगा वो पड़ेगा sugarcane, sugarcane leafhopper. अब देखिए जो sugarcane leafhopper है ना, राइट, जो sugarcane leafhopper है ना, इसका क्लासिफिकेशन आपको पढ़ना है। तो क्लासिफिकेशन क्या है, तो सबसे पहले आपको इसका किंगडम याद रखना है। तो किंगडम क्या होगा, एनिमेलिया, क्योंकि ये एनिमल के अंतर्गत पाया जाता है तो एनिमेलिया किंगडम हो गया। फाइलम इसका क्या हो जाएगा, आर्थ्रोपोडा, किंगडम एनिमेलिया। फाइलम क्या हो जाएगा बेटा, आर्थ्रोपोडा हो जाएगा, ठीक है। फाइलम क्या हो जाएगा, आर्थ्रोपोडा हो जाएगा। क्लास क्या हो जाएगी, इंसेक्टा, क्योंकि एक इंसेक्ट के रूप में आपको देखने को मिलता है, ये इंसेक्टा क्लास के अंतर्गत रखा गया है। फैमिली की बात करें तो फैमिली हो जाएगी फुलगोरिडा, ठीक है, फैमिली क्या हो जाएगी, फुलगोरिडा। ऑर्डर की बात करें तो ऑर्डर हो जाएगा हेमिप्टेरा, ऑर्डर क्या हो जाएगा इसका, हेमिप्टेरा। थोड़ा सा साइड में करता हूं अभी, ठीक है। ऑर्डर क्या हो जाएगा, हेमिप्टेरा। और जो जीनस हो जाएगा वो इसका क्या है, पायरिला। और जो स्पीसीज हमको यहाँ पर स्पेशली देखनी है वो कौन सी है, perpusilla. तो Pyrilla perpusilla स्पीसीज को हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, या इसके अंतर्गत जो लाइफ साइकिल है उसको हम लोग यहाँ पर कवर करेंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके डिस्ट्रीब्यूशन की, वितरण की, कि ये कहां कहां आपको देखने को मिलता है लीफ हॉपर, ठीक है। तो sugarcane leafhopper, पहला पॉइंट देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, Sugarcane leaf hopper sugarcane crop को अत्यधिक रूप से हानि पहुँचाने वाले इंसेक्ट पेस्ट में से एक है। ठीक है, तो शुगर केन को जो सबसे ज्यादा हानि पहुँचाने वाला इंसेक्ट है उनमें से ये Pyrilla perpusilla one of the most important, ठीक है, one of the most important insect pest माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, यह इंडिया के शुगर केन ग्रोइंग एरियाज में जैसे कि यूपी, एमपी, महाराष्ट्र आदि में शुगर केन क्रॉप को अत्यधिक रूप से हानि पहुंचाता है। तो आप देखेंगे कि जहां पर गन्ने की फसल ज्यादा पैदावार होती है, ठीक है, गन्ने की फसल की ज़्यादा पैदावार है, जैसे कि उत्तर प्रदेश की बात हो रही है, मध्य प्रदेश की बात हो रही है, महाराष्ट्र की बात हो रही है, तो यहाँ पर गन्ने का फसल ज़्यादा पैदा होता है। ठीक है, तो इन एरिया में, इन क्षेत्रों में, इन राष्ट्रों में आपको sugarcane leafhopper की स्पीसीज अत्यधिक रूप से देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, sugarcane leaf hopper sugarcane की क्रॉप के अलावा मेज, है ना, मक्का, बार्ले, बाजरा आदि की क्रॉप को भी हानि पहुंचाता है। और बार्ले जो है ना बच्चा, ये हमारी बहुत ही पुरानी फसल मानी जाती है। ठीक है, जब प्लांट डोमेस्टिकेशन में आजकल आप लोगों को डोमेस्टिकेशन प्रोसेस, प्लांट का प्रोसेस पढ़ाना, तो उसमें मैंने बताया कि डोमेस्टिकेशन क्या है एक्चुअल में। तो डोमेस्टिकेशन प्रोसेस में बार्ले जो है ये सबसे पुरानी और सबसे पहली फसल मानी जाती है, उगाई उगाई गई है, बनाई गई है। ठीक है, डोमेस्टिकेशन क्या होता है ये आप लोग जाकर के यूट्यूब पर जरूर देखें, क्योंकि मैं बॉटनी की जो CLASSES आपको पढ़ा रहा हूँ ये बहुत ही मेहनत से और बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट के फॉर्म में पढ़ा रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, शुगर केन क्रॉप के off season, sugar cane crop के ऑफ सीजन में, अब जाहिर सी बात है जब शुगर केन की क्रॉप नहीं होगी तो उस समय ये पेस्ट इंसेक्ट कहाँ जाएंगे भैया, इंसेक्ट पेस्ट कहाँ जाएंगे? तो उसके ऑफ सीजन में यह इंसेक्ट पेस्ट वाइल्ड ग्रासेस पर लिविंग रहते हैं। ठीक है, कहाँ रहते हैं? जहां पर शुगर केन उगाया गया था, ठीक है, उसके आसपास क्षेत्र में आप देखते हैं कि जंगली घास उगती है, तो ये क्रॉप पेस्ट क्या करते हैं, उन घासों के ऊपर अपने जीवन को व्यतीत करते हैं नेक्स्ट सीजन के लिए। ठीक है, नेक्स्ट सीजन तक। या आपने देखा होगा खेतों में गन्ने को काट करके आग लगा देते हैं, तो आग लगने से बहुत फायदा है। एक तो शुगर केन की जो है ना पैदावार अच्छी होगी, दूसरी बात क्या है कि शुगर केन को पहली वाली फसल में यदि मान लो कि किसी इंसेक्ट, पेस्ट इंसेक्ट ने हानि पहुंचाया और उसके लार्वा या उसके बच्चे छोटे छोटे वहीं की वाइल्ड ग्रासेस पर अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं, तो वो नष्ट हो जाएंगे। और जब वो नष्ट हो जाएंगे तो आने वाली नेक्स्ट जो है ना जनरेशन शुगर केन की, वही ठीक है दिक्कत नहीं करेगी उसको, क्योंकि वो तो मर ही चुके होंगे ना। अब हम बात करते हैं इसके मार्फोलॉजी की। ठीक है, मार्फोलॉजी की बात करेंगे।
आकार की, की बात करेंगे तो देखिए लिखा हुआ है sugarcane leafhopper अपनी एडल्ट स्टेज में 8 से 10 मिलीमीटर लंबा, कॉमा येलो कलर का तथा लार्ज साइज बॉडी वाला मोस्ट एक्टिव इंसेक्ट पेस्ट होता है। ठीक है, ये कैसा होता है? ये एडल्ट स्टेज में 8 से 10 मिलीमीटर लंबा होता है, पहली बात। दूसरा येलो कलर का आपको देखने को मिलेगा। तीसरा लार्ज साइज बॉडी वाला होता है, बड़े शरीर वाला होता है, ठीक है, और काफी एक्टिव इंसेक्ट पेस्ट होता है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है इसकी बॉडी का एंटीरियर एंड इलोंगेटेड व पॉइंटेड होता है, यानी कि जो बॉडी का एंटीरियर एंड होता है वो इलोंगेटेड होता है और पॉइंटेड होता है। ये देखो बॉडी का जो एंटीरियर भाग है वो इलोंगेटेड है, इलोंगेटेड एंड पॉइंटेड है, ठीक है। बॉडी का एंटीरियर भाग इलोंगेटेड व पॉइंटेड होता है, जिसमें दो लार्ज साइज की, जिसमें दो लार्ज साइज की डिस्टिंक्ट आई या रेड आई अरेंज रहती हैं। आप देखिए इसमें दो लार्ज साइज की, यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि ये देखो एक ये और एक ये, जिसमें दो लार्ज साइज की लार्ज साइज रेड आई, ठीक है, लार्ज साइज की रेड आई क्या रहती है, अरेंज रहती है। और ये आई कैसे होते हैं, कंपाउंड आई होते हैं। इस पे शॉर्ट नोट आता है आपका, B.Sc फर्स्ट ईयर में मैंने पढ़ाया हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है adult sugarcane leafhopper में 3 जोड़ी लेग्स व एक जोड़ी विंग्स अरेंज रहते हैं। तो जो adult sugarcane leafhopper होता है इसमें आपको 3 जोड़ी क्या देखने को मिलेंगे, पाद यानी पैर देखने को मिलेंगे, ठीक है, लेग्स देखने को मिलेंगे, और एक जोड़ी क्या होंगे, पंख होंगे, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ बॉडी के पोस्टीरियर एंड पर एनल पोर का एक पेयर अरेंज रहता है जो वैक्स यानी मोम की लेयर द्वारा कवर्ड रहता है, ठीक है। तो बॉडी का जो इसका पिछला भाग होता है, पिछला हिस्सा होता है, उसके ऊपर एनल प्रोसेस पाया जाता है। एनल, एनल क्या पाया जाता है, प्रोसेस पाया जाता है, पोर नहीं सॉरी प्रोसेस पाया जाता है, ठीक है, जो कि क्या करता है, यानी वैक्स या मोम के द्वारा कवर्ड रहता है। Anal process sugarcane leafhopper को ऊपर व नीचे की ओर मूवमेंट करने में सहायता प्रदान करता है। तो एनल प्रोसेस जो होता है ये लीफ हॉपर को, अब जाहिर सी बात है लीफ बोरर ये क्या होगा, स्टेम के अंदर चला जाएगा, इसका लार्वा जाता है, स्टेम को भेदता है इसका लार्वा। तो इसके जो है ना, जब ये स्टेम के ऊपर बैठा होता है या वहां से लीफ से जो है ना उसके रस को, उसके शैप को ये क्या कर रहा होता है, शक कर रहा होता है, चूस रहा होता है, ठीक है। जैसे अब जाहिर सी बात है अब ये इंसेक्ट खा जाएंगे अगर तो किसको, रस को, गन्ने के रस को, तो फिर गन्ने की क्वालिटी डेफिनेटली क्या होगी, कम हो जाएगी, है ना। तो ये तो रहा इसका स्ट्रक्चर, जो भी बात बताई गई है वो यहाँ पर इसको आपको देखने को मिल सकती है।
अब हम सबसे इंपॉर्टेंट बात करेंगे इसकी लाइफ साइकिल की, ठीक है। Life cycle of Pyrilla perpusilla या sugarcane leafhopper बहुत इंपॉर्टेंट है, तो हर एक पॉइंट को यहाँ पर डिस्कस करेंगे, बहुत जरूरी है। पहला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है और ये इंपॉर्टेंट भी है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, लिख दिया एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला point, sugarcane leafhopper पूरे वर्ष ब्रीडिंग करता रहता है। पहली बात आपको पता होना चाहिए कि जो sugarcane leafhopper है ना, ये पूरे साल तक क्या करता रहता है, ब्रीडिंग करता रहता है। पूरे साल तक क्या करेगा, ब्रीडिंग करता रहता है, जिसमें female sugarcane leafhopper sugarcane की लीव्स पर 300 से लेकर के 500 तक अंडों को देती है, ठीक है। ये पूरे साल ब्रीडिंग करेगी, पूरे साल शुगर केन की जो स्पीसीज है वो ब्रीडिंग करेगी, यानी कि पॉपुलेशन का प्रोसेस करके एग लेइंग करेगी। और जो फीमेल होती है ये sugarcane leafhopper के शुगर केन की लीव्स पर करीबन 300 से लेकर के 500 तक अंडों को देती है एक बार में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, समर सीजन में एग लेइंग शुगर केन की लीफ की सरफेस पर देती है, ठीक है, या होती है। तो समर सीजन में जो एग लेइंग होता है वो शुगर केन की लीफ की सरफेस पर होता है, लेकिन विंटर सीजन में यह अपने एग्स को शुगर केन की लीफ सीथ में देती है, यानी कि जो शुगर केन का लीफ सीथ यानी अंदर की तरफ होता है उसमें लीफ सीथ में क्या करती है, देती है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, sugarcane leafhopper के एग ओवल शेप होते हैं। कैसे होते हैं बच्चा? ओवल शेप होते हैं, हल्के से ग्रीनिश कलर के होते हैं व शाइनी व्हाइट कलर के होते हैं। ग्रीनिश व शाइनी व्हाइट, शाइनी मतलब शाइनिंग मारने वाले व्हाइट कलर के होते हैं। यह एग एक म्यूसिलेज लेयर के द्वारा कवर्ड रहते हैं तथा यह mucilage layer female leaf hopper की एनल प्रोसेस के द्वारा सेक्रीट होता है। तो ये जो म्यूसिलेज लेयर है ये फीमेल लीफ हॉपर की एनल प्रोसेस से क्या होता है बेटा, सेक्रीट होता है, जो कि वैक्स का फॉर्मेशन करता है एक्चुअल में। नेक्स्ट वन देखिए लिखा हुआ है, शुगर केन की लीफ पर, शुगर केन की लीव्स पर sugarcane leafhopper के एग 3 से 5 लॉन्गिट्यूडनल रोज में, यानी कि पंक्तियों में, लॉन्गिट्यूडनल पंक्तियों में 3 से 5 लॉन्गिट्यूड, इस तरीके से 3 से 5 लॉन्गिट्यूडनल रोज में अरेंज रहते हैं, ठीक है, अरेंज रहते हैं तथा प्रत्येक रो में 30 से लेकर के 50 तक अंडे अरेंज रहते हैं। तो हर एक लाइन में 30 से 50 तक अंडे रहते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है समर सीजन में एग का इंक्यूबेशन पीरियड, जो समर सीजन होता है उसमें एग का जो इंक्यूबेशन पीरियड होता है वो करीबन सात से बीस दिनों का होता है। सात से बीस दिनों के अंदर अंदर आप देखेंगे कि यहाँ पर इसका sugarcane leafhopper का लार्वा या प्यूपा बन जाता है, ठीक है। लेकिन विंटर सीजन में इंक्यूबेशन पीरियड बढ़ जाता है, ठीक है। एग हैचिंग के बाद, एग हैचिंग के बाद प्रत्येक एग से एक स्मॉल साइज का मडी कलर का, स्मॉल साइज का मडी कलर का लार्वा यानी कि लिम्फ प्रोड्यूस या डेवलप होता है। यह लार्वा फाइव टाइम मोल्टिंग के बाद मेटामॉर्फोसिस की क्रिया करके एडल्ट में चेंज हो जाता है। यानी कि जो इसका निम्फ होता है वो कितनी बार मोल्टिंग की क्रिया करता है, कितनी मोल्टिंग कहने का मतलब निर्मोचन की क्रिया, अपने निर्मोचन, मोल्टिंग और निर्मोचन कहने का मतलब समझते हो, जैसे कि स्नेक जो होता है वो अपनी केचुली को बाहर उतारता है ना, केचुली के बाहर आता है या केचुली को उतारता है, उसी प्रकार यहाँ पर ये भी लार्वा क्या करेंगे, अपने ऊपर से स्किन को रिमूव करते हैं। And this process are also called as moulting, ठीक है, इसी को मोल्टिंग कहते हैं। और ये मोल्टिंग प्रोसेस करीबन पांच बार तक होता है, चार से पांच बार तक होता है, जिसके बाद मेटामॉर्फोसिस की क्रिया करने के बाद में ये एक एडल्ट, ये एक एडल्ट जो है ना पेस्ट में चेंज हो जाता है। नेक्स्ट वन देखिए लिखा हुआ है समर सीजन में मोल्टिंग के या मोल्टिंग से मेटामॉर्फोसिस के मध्य, समर सीजन में मोल्टिंग से मेटामॉर्फोसिस के मध्य लगभग दो महीने का समय या टाइम पीरियड लगता है, दो महीने का समय लगता है। लेकिन वहीं अगर हम लोग विंटर सीजन की बात करें तो विंटर सीजन में मोल्टिंग व मेटामॉर्फोसिस के बीच करीबन चार महीने का टाइम पीरियड लगता है। तो गर्मी के समय में ये जल्दी मोल्टिंग प्रोसेस करके एडल्ट में चेंज हो जाता है, लेकिन ठंडी के समय में आप देखेंगे कि इसको टाइम लग जाता है, करीबन चार महीने लग जाते हैं, दो महीने की बजाय चार महीने लग जाते हैं। नेक्स्ट वन देखिए लिखा हुआ है adult sugarcane leafhopper में मेल मेंबर यानी कि पांच से सात हफ्तों तक, ठीक है, मेल मेंबर जो होते हैं adult sugarcane leafhopper, ठीक है, adult sugarcane leafhopper में मेल जो सदस्य होते हैं वो करीबन पांच से सात हफ्तों तक, जबकि female sugarcane leafhopper छह से आठ हफ्तों तक जीवित रहती है। तो जो male sugarcane leafhopper है, Pyrilla perpusilla है, ये पांच से सात हफ्तों तक जीवित रहता है, ठीक है। और वहीं अगर हम लोग बात करें female sugarcane leafhopper की तो करीबन छह से आठ हफ्तों तक जीवित रहती है।
नेक्स्ट वन देखिए लिखा हुआ है, मानसून सीजन में जब बरसात का समय होता है तो उसमें sugarcane leafhopper का लाइफ स्पैन 40 से 60 दिनों में कंप्लीट हो जाता है, ठीक है, हो जाता है, तथा एक साल में इसकी चार से पांच जनरेशन डेवलप हो जाती हैं या हो सकती हैं, यानी पूरे साल में लगभग चार से पांच जनरेशन जो होती हैं वो उसकी डेवलप होती हैं, लेकिन इनमें लगातार डेवलप होने वाली जनरेशन के बीच में कोई डिस्टिंक्ट डिफरेंस नहीं पाता पाया जाता है या होता है, ठीक है। किसी भी प्रकार का डिस्टिंक्ट वेरिएशन या डिस्टिंक्ट आप यहां पर देखेंगे जनरेशन देखने को नहीं मिलता है, राइट। तो ये तो बात हो गई हमारी इसकी लाइफ साइकिल की। अब हम बात करेंगे बच्चा इसके डैमेज की, ठीक है। तो क्रॉप को किस तरीके से डैमेज कर रहा है, इसकी लाइफ साइकिल को डायग्रामेटिक ढंग से समझाने का कोई मतलब ही नहीं है, आप बस थ्योरी को समझने लिख दे। अगर आपके यहाँ बुक या मॉडल पेपर में बना हुआ है तो बस बिल्कुल वही छाप दीजिए, बात खत्म है, ठीक है। जो लिखा हुआ है वो इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिए। देखिए डैमेज टू क्रॉप किस तरीके से करता है क्रॉप को डैमेज, तो लिखा हुआ है sugarcane leafhopper के एडल्ट व लार्वा दोनों ही शुगर केन की क्रॉप्स को हानि पहुंचाते हैं, चाहे इसका एडल्ट हो चाहे इसका लार्वा हो, ये दोनों ही शुगर केन की क्रॉप को नष्ट करते हैं, ठीक है। sugarcane leafhopper अपने माउथ पार्ट के द्वारा शुगर केन लीफ से इनका जूस या शैप शक करके, ठीक है, सक करते हैं, जिसके कारण शुगर केन लीव्स ड्राई होकर येलो कलर की हो जाती हैं, ठीक है। अब आप समझें, जब ये इंसेक्ट क्या करेगा, sugarcane leaf sugar cane की लीफ से सारे के सारे शैप को अगर चूस लेगा, उसके रस को चूस लेगा, तो वहां पर वो पत्ती कैसी हो जाएगी, सूख जाएगी, बेकार हो जाएगी। अब जब बेकार हो जाएगी तो आपको पता है कि फोटोसिंथेसिस प्रोसेस तो होने से रहा, अब प्रकाश संश्लेषण होगा नहीं, क्यों? क्योंकि लीफ तो बेकार हो गई। अब जब प्रकाश संश्लेषण ही नहीं होगा तो स्टोर्ड फूड मटेरियल कहां से बनेगा भैया, है ना। तो इसके एडल्ट ने शुगर केन को डायरेक्टली हानि पहुंचाया। अब देखो, यह पेस्ट शुगर केन लीफ की सरफेस पर एक ट्रांसपेरेंट एक ट्रांसपेरेंट शुगर सॉल्यूशन को सेक्रेट करते हैं, जिसे हनी ड्यू कहते हैं, ठीक है। एक ट्रांसपेरेंट शुगर केन सॉल्यूशन को प्रोड्यूस करते हैं या सेक्रेट करते हैं, जिसे हनी ड्यू कहते हैं। आगे देखिए लिखा हुआ, यह सेक्रीशन डिफरेंट टाइप के फंगस को अट्रैक्ट करता है, ठीक है, जो शुगर केन लीफ पर इंफेक्शन को प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। फंगल इंफेक्शन के कारण शुगर केन स्टेम में शुगर क्वालिटी व अमाउंट डिक्रीज हो जाती है। तो शुगर केन के स्टेम में शुगर की जो क्वालिटी है और शुगर जो यहाँ पर थी या एक गन्ना यहाँ पर था, उससे यहाँ पर जो शुगर प्रोड्यूस होने वाली थी उसकी अमाउंट भी क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है शुगर केन क्रॉप में sugarcane leafhopper का अटैक होने के बाद शुगर केन स्टेम में शुगर अमाउंट अबाउट 35% तक डिक्रीज हो जाती है। तो कितने परसेंट तक शुगर अमाउंट डिक्रीज होती है, 35% तक। अब हम इसको प्रिवेंट कैसे करें भैया कि हमारी जो इतनी महंगी और पैसा कमा करके देने वाली जो फसल है उसको हम ऐसे फर्जी में तो मरने नहीं छोड़ सकते हैं, है ना। तो हम क्या करेंगे, उसको प्रिवेंट करेंगे, उसको हम कंट्रोल करेंगे। किससे भैया, हम उसको बचाएंगे pyrilla perpusilla से, sugarcane leafhopper से। उसको हम कंट्रोल करेंगे sugarcane leafhopper से। तो कैसे करेंगे, तो पहला पॉइंट देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है sugarcane leafhopper sugarcane की लीव्स पर एग लेइंग करती है, अतः लीफ की सरफेस से एग को कलेक्ट करके जलाकर नष्ट कर देना चाहिए। पहली बात, ये तो आपका बड़ा टिपिकल प्रोसेस है कि इसमें आप क्या करें कि हर एक शुगर केन की लीफ पे जाएं, देखें कहां पर इसने pyrilla perpusilla ने दिया है एग, उसको कलेक्ट करें और नष्ट कर दें, या लीफ को वहां से निकाल के फेंक दें। दूसरी बात, शुगर केन की लीफ पर एग को फिनाइल स्प्रे द्वारा भी नष्ट किया जा सकता है। बहुत अच्छी बात है, हम इतनी मेहनत क्यों करें भैया, हम फिनाइल लेकर के आएंगे, हम स्प्रे बनाएंगे और उसको छिड़काव कर देंगे तो शुगर केन जो लीफ हॉपर है वो नष्ट हो जाएगा। तीसरा हम क्या कर सकते हैं, शुगर केन की क्रॉप पर एंडोसल्फेन 0.5% सॉल्यूशन का स्प्रे एक डिफरेंट पीरियड पर, ठीक है, एंडोसल्फेन, एंडोसल्फेन एक केमिकल है, एक सॉल्यूशन है, एक केमिकल है, इसका हम 0.5% सॉल्यूशन डिफरेंट क्या करेंगे, डिफरेंट पीरियड पर स्प्रे करके शुगर केन की क्रॉप को लीफ हॉपर के अटैक से बचाया जा सकता है, ठीक है, तथा sugarcane leafhopper की पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जा सकता है बड़ी आसानी से, बस थोड़ा सा कॉस्टली मेथड है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है सॉइल में नाइट्रोजन अमाउंट अत्यधिक होने पर इन लीफ हॉपर की पॉपुलेशन और अधिक बढ़ती है, ठीक है, अतः हम क्या करेंगे, सॉइल में नाइट्रोजन अमाउंट को एक डेफिनेट लेवल पर रखा जाना चाहिए, ठीक है, यानी कि सॉइल के अंदर जो नाइट्रोजन का अमाउंट है उसको हम एक डेफिनेट लेवल पर रखेंगे, जितना रिक्वायरमेंट लीफ, अ, शुगर केन को है उतना रखेंगे, ठीक है, तब तो ठीक है। अगर हम उसमें ज्यादा बढ़ा देंगे तो शुगर केन के अलावा sugarcane leafhopper को भी फायदा होगा और वो अपनी पॉपुलेशन को इंक्रीज कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है last, sugarcane leafhopper के कारण होने वाली हानि को रोकने का अत्यधिक इफेक्टिव मेथड क्या है, तो शुगर केन की, शुगर केन की लीफ हॉपर रेजिस्टेंस वैरायटी को लगाना चाहिए, जैसे सीओ थर्टी, जैसे सीओ 385, ये शुगर केन की एक वैरायटी है।
शुगर केन की एक वैरायटी है, कौन सी, सी ओ तीन सौ पचासी, ठीक है, आदि को लगाना या लगाया जाना चाहिए। तो बेटा इस तरीके से देखा जाए तो हमारा यहाँ पर pyrilla perpusilla जो sugarcane leafhopper है ये कंप्लीट होता है। बस एग्जाम ओरिएंटेड मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया है, बहुत ज़्यादा डिटेल में मैं नहीं गया हूँ, ठीक है, ना ही मैंने डिटेल में आपको समझाने का प्रयास किया, बस मैंने आपको एग्जाम से रिलेटेड आपको यहाँ पर पढ़ाया है कि एग्जाम में अगर sugarcane leafhopper के ऊपर आता है पूरा इसका क्लासिफिकेशन, डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हुआ, इसका morphology, life cycle, damage control हम कैसे करेंगे, डैमेज किस तरीके से हो रहा है, प्रिवेंशन एंड कंट्रोल, प्रिवेंट और कंट्रोल हम कैसे करेंगे, इन सारी चीज़ों को मैंने आपको वन शॉट वीडियो के अंदर ही कंप्लीट समझा दिया है। इसके अलावा आपको दूसरा यहाँ पर मैं sugarcane leafhopper के ऊपर वीडियो बना करके डालने का कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं बनता, क्योंकि एक ही वीडियो के अंदर हमने यहाँ पर आपको सारा कुछ समझा दिया है। अगर मैं चाहता तो उसको दो पार्ट में डिवाइड करके दो अलग-अलग वीडियो बनाता, उससे मेरा भी कोई फायदा नहीं और आपका भी कोई फायदा नहीं, नुकसान ही था दोनों का। एक वीडियो के द्वारा मैंने आपको अपनी बात को पहुंचा दिया, आपने एक वीडियो के माध्यम से पूरे sugarcane leafhopper को समझ लिया। अब समझने के बाद में आप इसको तैयार करो और जाकर के एग्जाम में आ जाए तो लिख दो, इससे आपका बहुत ही फायदा और मेरा क्या फायदा, मुझे डबल डबल मेहनत नहीं करनी पड़ी, एक बार में ही हमने पूरी मेहनत झोंक दी और आपको यहाँ पर प्रोवाइड करा दिया। अब इस मेहनत का हमें क्या आप इनाम देंगे या आप क्या गुरुदक्षिणा देंगे, तो सिर्फ हम आपसे इतनी गुरुदक्षिणा या हम कह सकते हैं इतना इनाम हम आपसे चाहते हैं कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, बस इतना आपसे मांग रहे हैं। और बाकी अगर आप हमसे पर्सनली पढ़ना चाहते हैं तो हमारे एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर लीजिए, जो कि आपको गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, sumit rana bsc_classes के नाम से या एस आर bsc_classes के नाम से, ठीक है। तो आज के लिए बच्चों इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही आप लोग जुड़े रहिए, घर पे बैठ करके आराम से अपनी स्टडी को करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।